हेलो दोस्तों, steno help PP में आप सभी का स्वागत है। अभी समय है एडिटोरियल डिक्टेशन का। हमने hindustan और danik jagran दोनों के संपादकीय का डिक्टेशन आप सभी के लिए तैयार किया है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं ठीक तीन सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। सऊदी अरब के तेल ठिकानों पर ईरान समर्थित हाउती विद्रोहियों के भीषण हमले के बाद कच्चे तेल के दामों में आया उछाल यही बताता है कि पश्चिम एशिया के विभिन्न देशों के बीच का टकराव किस तरह से इस क्षेत्र के साथ-साथ पूरी दुनिया के लिए खतरा बनता है। हालांकि सऊदी अरब की इस घोषणा के बाद कच्चे तेल के दामों की बढ़त थमती दिख रही है कि बहुत जल्द तेल का उत्पादन पहले की ही तरह होने लगेगा, लेकिन इसके बावजूद ईरान के खिलाफ अमेरिका के तीखे तेवर दुनिया को चिंतित करने वाले हैं। जहां सऊदी अरब को यह संदेह भर है कि हाउती विद्रोहियों के ड्रोन हमले के पीछे ईरान का हाथ है, वहीं अमेरिकी राष्ट्रपति साफ तौर पर कह रहे हैं कि यह हमला ईरान का ही कारस्तानी है। पता नहीं सच क्या है, लेकिन यह ठीक नहीं कि अमेरिका ईरान की घेरेबंदी करने के लिए कोई भी मौका नहीं छोड़ रहा है। हालांकि ईरान के रुख रवैये की सराहना तेजी से नहीं की जा सकती, लेकिन कुछ समय पहले अमेरिका ने उसके साथ की गई परमाणु संधि को जिस तरह रद्द किया, उससे यही साबित हुआ कि सऊदी अरब को खुश करने के फेर में वह पश्चिम एशिया को संकट में डालने का भी काम कर सकता है।
अमेरिका को यह आभास होना चाहिए कि उसकी नीतियों से पश्चिम एशिया पहले ही तमाम मुश्किलों से घिर चुका है। इराक और फिर सीरिया की जो तबाही हुई है, उसके लिए एक बड़े हद तक अमेरिका की मनमानी नीतियाँ ही जिम्मेदार हैं। मुश्किल यह है कि अमेरिकी राष्ट्रपति बिना सोचे समझे कदम उठाने, उन्हें बीच में रोक देने या फिर पीछे हटने की अपनी आदत का परित्याग नहीं कर रहे हैं। ऐसा करके वह दुनिया के लिए संकट ही पैदा कर रहे हैं और वह भी ऐसे समय जब वैश्विक अर्थव्यवस्था की हालत ठीक नहीं। चूँकि पश्चिम एशिया तेल बहुल क्षेत्र है, इसलिए वहाँ जब भी अशांति उत्पन्न होती है, वह दुनिया भर को प्रभावित करती है। यमन विद्रोहियों के ड्रोन हमले ने सऊदी अरब की तेल उत्पादन इकाई को ही नुकसान नहीं पहुँचाया, उसके धमाके ने पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था को ही हिला दिया है। सऊदी अरब की सरकारी कंपनी अरामको की यह इकाई दुनिया की छह फीसदी पेट्रोलियम जरूरतों को पूरा करती है। इससे सऊदी अरब को तो सीधा नुकसान हुआ ही है, उत्पादन में इतनी बड़ी कमी सभी के लिए एक झटका साबित होने वाली है। दुनिया के इस संकट का स्वाद सोमवार को अंतरराष्ट्रीय तेल बाजार में भी चख लिया। पहले भी कुछ घंटे में पेट्रोलियम की कीमत बीस फीसदी तक उछल गई। इससे पेट्रोल, डीजल वगैरह के दाम पूरी दुनिया में बढ़ गए हैं। भारतीय पेट्रोल कंपनियों ने भी यह हिसाब लगाना शुरू कर दिया है कि आपकी गाड़ी में डलने वाले पेट्रोल या डीजल का दाम इस रुझान के हिसाब से कितने रुपए प्रति लीटर बढ़ा दिया जाए। समस्या इसलिए भी है कि रूस जैसे दुनिया के कई तेल उत्पादक देश पहले ही अपने उत्पादन कम कर चुके हैं ताकि पेट्रोल के दाम एक हद से ज़्यादा ना गिरे, जबकि कुछ ऐसे देश हैं जिनकी क्षमता इतनी नहीं है कि वे रातों रात तेल का उत्पादन बढ़ा सके। ईरान और वेनेजुएला जैसे देश ज़रूरत पड़ने पर तेल की आपूर्ति बढ़ा सकते हैं, लेकिन इन दोनों पर ही अमेरिका ने पाबंदियां लगा रखी हैं। स्टॉप। दोस्तों, अगर आपने डिक्टेशन लिखा है तो इसका ट्रांसक्रिप्शन जरूर कीजिएगा। इसकी पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप दोनों में मिल जाएगी। Thank you, all the best for exam. Don't forget to subscribe, like, share and press the bell icon.